Priyanka के लुक की Stan ने की तारीफ, Nimrit को लगी मिर्ची। क्या कुछ Stan ने कह दिया है Priyanka के लुक के बारे में? Priyanka कितनी खूबसूरत लग रही हैं, इस बारे में Stan क्या कहते हुए नजर आ रहे हैं? लाइव फीड से क्या बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है, क्या है पूरी डिटेल्स बताएंगे आपको हम यहाँ पर TV Dhamaka की इस खास रिपोर्ट में। बहुत स्वागत है आपका TV Dhamaka पर। और यहाँ अभी बिग बॉस के घर की लाइव फीड से एक बड़ी अपडेट लेकर हम हाजिर हैं। आज क्या कुछ देखने को मिला है लाइव फीड में, किस तरह से Stan करते हुए नजर आए हैं Priyanka की तारीफ, आइए आपको बता देते हैं। देखिए, वीकेंड का वार में भी इस बार देखने को मिला कि Stan खुलकर Priyanka की तारीफ कर रहे थे। करण जौहर के आगे उन्होंने Priyanka की ड्रेसिंग सेंस की, Priyanka के फेस कट की, Priyanka की खूबसूरती की जमकर तारीफ की। यहाँ तक कि ये भी कह दिया कि वो Priyanka के साथ फ्यूचर में काम करना चाहते हैं। और आज लाइव फीड में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला। Nimrit और Priyanka दोनों ही तैयार हो रही थी, मेकअप कर रही थी। इसी बीच Stan वहां आते हैं और आते के साथ ही वो तारीफ करने लगते हैं Priyanka की। ऐसा कहते हैं वो कि Priyanka तू तो बहुत खूबसूरत लग रही है इस वाइट ड्रेस में और आज तो तेरा मेकअप कमाल लग रहा है, मतलब तू एकदम मस्त लग रही है। तेरी तारीफ अगर करना शुरू करूं तो आज तो शब्द भी कम पड़ जाएंगे, ऐसी सिचुएशन हो सकती है। इस तरह की बातें Stan कहते हुए दिखाई दिए Priyanka को। और यहाँ पर Nimrit भी मौजूद थी, Nimrit भी तैयार हो रही थी, मेकअप कर रही थी, लेकिन Nimrit के बारे में Stan ने कुछ भी नहीं कहा और इस बात से कहीं ना कहीं Nimrit को मिर्ची लगी, ये साफ उनके, अ, फेस पर देखने को मिला। लेकिन Stan तो जो है वो यहाँ Priyanka की ही तारीफ करते हुए नजर आए। Priyanka कितनी खूबसूरत लग रही हैं, उनका लुक कितना अच्छा लग रहा है और मेकअप भी आज उन पर कितना सूट कर रहा है। इस तरह के बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट्स Stan ने Priyanka को दिए हैं, जिसके बाद Nimrit को मिर्ची लग गई। देखना वैसे ये होगा कि ये मंडली की दोस्ती कितने वक्त तक बनी हुई रहती है, क्योंकि मंडली में Stan और शिव दोनों ही आजकल Priyanka की साइड होते हुए दिखाई दे रहे हैं, Priyanka की तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं और Priyanka कितना अच्छा खेलती हैं या वो कितनी खूबसूरत हैं, इस बारे में खुलकर ये लोग बोलते हुए दिखाई देते हैं। तो ये भी एक बड़ा सवाल है कि क्या इन सब वजहों से मंडली टूट सकती है, क्योंकि तीन ही लोग अब मंडली में बचे हैं और Nimrit से तो Priyanka की तारीफ बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती, ये अक्सर ही देखा गया है। इसीलिए कई तरह के सवाल यहाँ उठ रहे हैं। लेकिन फिलहाल आज लाइव फीड में देखने को मिला है कि Stan Priyanka की तारीफ करते हुए नजर आए हैं। क्या सोचते हैं इस बारे में आप अपने कमेंट्स के जरिए हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।